Hi guys, welcome my channel Asha Saxena. Friends, आज हम इन हेयर में देखिए बहुत ही खूबसूरत Haircut करने जा रहे हैं। आप ध्यान से देखिएगा। और इनके हेयर जो मेरी क्लाइंट हैं काफ़ी अच्छे हैं और बहुत ही खूबसूरत हेयर हैं। लॉन्ग भी हैं थोड़े, लेकिन ये मे, मेरी क्लाइंट जॉब करती हैं तो इनको एक अट्रैक्टिव लुक चाहिए। तो हमने डिसाइड किया है कि अगर ये छोटे हेयर चाहती हैं तो उसमें हम एक फेदर लुक का Haircut करेंगे, FEATHER HAIRCUT करेंगे और जो हेयर भी शॉर्ट हो जाएंगे और एक स्मार्ट लुक, AWESOME LOOK दिखाई देगा, वो अच्छा भी लगेगा। तो देखिए हमने वाटर स्प्रे करके इनको सुलझाने का काम किया है और ये करीब Haircut में हम करके आपको दिखाएंगे 11 इंच के लगभग के Haircut करेंगे, क्योंकि देखिए नेक एरिया के आसपास से इनका Haircut होगा और जो शॉर्ट भी हो जाएंगे, लेकिन लुक एक AWESOME LOOK जो दिखाई देगा वो इस Haircut में ही इनके फेस पर अच्छा लगेगा, जो FEATHER HAIRCUT होगा। ये देखिए हमने ग्रिपिंग के साथ में फिंगर ग्रिपिंग ली है और फिर Haircut सारे हेयर का एक साथ हमने किया है, देखा आपने। और ये 11 इंच के लगभग के हेयर है जिनका हमने कट किया है। फ्रेंड्स, ये तो एक सेकंड में इनके हेयर का कट हो गया। अब हम फिनिशिंग देंगे और आप देखिए कि FEATHER HAIRCUT हम 5 मिनट में करके आपको बताएंगे। आपने देखा कितने लॉन्ग हेयर थे और अब कितनी जल्दी हम Haircut करेंगे वो सीन देखने वाला है। और विश्वास है आप टिल टू एंड तक वीडियो वॉच ज़रूर करेंगे जिससे कि अच्छे से समझ में आ जाए। अब हमने कॉम किया और फिनिशिंग का काम करेंगे। अब देखिए इनको यू शेप नहीं चाहिए, स्ट्रेट चाहिए, इसलिए हम बिल्कुल स्ट्रेट ही हल्का सा फ्रंट पोर्शन से थोड़ा सा शेप देंगे, बाकी हम बिल्कुल स्ट्रेट कर रहे हैं क्योंकि क्लाइंट की चॉइस सबसे महत्वपूर्ण चॉइस होती है, हमको उन्हीं के अकॉर्डिंग काम करना होता है। और ये देखिए फिनिशिंग हम अभी देते हैं 1 मिनट में। इस तरह से आप करेंगे, कितने लॉन्ग हेयर थे फिर भी इतनी जल्दी कट हो जाएगा, किसी को विश्वास नहीं होता।
ये देखिए, इस तरह से हम फिनिशिंग देंगे। हल्की सी जो हेड को है हम नीचे की तरफ झुकाया है, जिससे कि बैक एरिया के जो हेयर होते हैं, जो हेयर के पीछे छुपे रहते हैं छोटे हेयर, उनको अच्छे से हम कट कर सकें, रिमूव कर सकें। ये देखिए, बहुत ही जल्दी ये हेयर कट होगा और एक शानदार लुक के साथ में होगा। हमने ये मैप तैयार कर दिया, जितने शॉर्ट हेयर करने थे वो हो गए। आप खुद भी देख रहे हैं कि कितनी जल्दी हेयर कट हुआ है। और अब हम फिनिशिंग दोबारा से दे रहे हैं। फिनिशिंग फ्रेंड्स हमको जब तक देनी चाहिए जब तक कि हम खुद सेटिस्फाइड ना हो जाएं कि हमारा काम प्रॉपर वे में हो गया है। और उसके बाद में देखिए हम फेदर लुक लाने के लिए साइड फ्लिक करके आपको बताएंगे और थोड़ा सा फेदर के साथ में, फ्लिक के साथ में जो थोड़ा सा शेप लेना होता है वो भी हम देंगे। ये देखिए, इस तरह से फिनिशिंग हम देंगे अच्छे से और बहुत ही जल्दी ये हेयर कट होगा, उतना ही अच्छा भी आपको लगेगा। फ्रंट पोर्शन से आप देखिए हम साइड फ्लिक ले रहे हैं, साइड पार्टिंग करेंगे और उसके बाद में देखिए बैक पोर्शन से आप देखिए बिल्कुल हेयर इक्वल हैं। और अब हम फ्लिक का काम करेंगे, जो फेदर लुक हमको देना है वो टू स्टेज में हम इस फ्लिक को करेंगे। फ्रंट पोर्शन से हमने आपको बताया कि थोड़ा सा हम तिरछा कट करेंगे, जिससे कि सेकंड जो स्टेप आएगा फेदर में वो दिखाई दे। और अब देखिए हमने साइड पार्टिंग की है और साइड पार्टिंग करने के बाद में अब हम फ्लिक का कट करेंगे। ये फ्लिक हमारी हमने देखिए ईयर के पास से पार्टिंग करेंगे हम, जिससे कि ज़्यादा हेयर भी ना जाए और एक फेस का जो लुक आता है, चेंज लुक हमको दिखाना है, वो फिर हो जाए। इस तरह से क्लियरिटी के साथ में हम पार्टिंग करेंगे कुछ हेयर का और फ्रंट पोर्शन पर लाकर हम इनका कट करीब 4 इंच के करीब हेयर कट करेंगे। ये देखिए आप, बिल्कुल नोज की सीध में हम लेकर आए हैं और उसके बाद में हमने चेक कर लिया कि हमको ये जो फेदर लुक में हमको फ्लिक दिखानी है किस तरह से कट करेंगे। ये हम बार-बार आपको दिखा रहे हैं कि इतना क्लियरिटी के साथ में पार्टिंग करनी चाहिए। आपने देखा अभी। और अब हम देखिए इस फ्लिक का तिरछा कट करेंगे। तिरछा कट करने से वो सेकंड स्टेप जो हमने किया है, वो आप उससे मैच हो जाएगा और एक फेदर का लुक अच्छे से आएगा। ये देखिए, ये हमने हेयर का कट किया और उसके बाद में हम मैच करेंगे कि दोनों जो स्टेज से हमने कट किया है, वो आपस में मैच हुआ या नहीं हुआ। एक बार फिर से हम चेक करके फिनिशिंग देंगे। बहुत ही जल्दी ये हेयर कट हो गया और देखिए, अब फिनिशिंग देने का तरीका देखिए और हम थोड़ी सी छोटी फ्लिक और करेंगे। और बहुत ही आसानी से आपने देखा, इस लॉन्ग हेयर में हम इस तरह से कट करेंगे, पहले गाइडलाइन बना लेंगे, फिनिशिंग देने के बाद में ये करेंगे। आप देखिए कितना अच्छा लुक आया है। फ्रेंड्स, इससे पहले भी हमने काफ़ी सारे वीडियो FEATHER CUT के पोस्ट किए हुए हैं, आपने देखे होंगे। और आज भी ये 5 मिनट में हमने जो कट किया है, विश्वास है आपको ज़रूर पसंद आएगा। अपने कमेंट्स द्वारा बताइए कि आपको कैसा लगा। और ये इसके अलावा बाकी जो हेयर कट हैं वो भी आपने देखे होंगे। तो आगे वाले वीडियो में हम फिर से नया लुक लेकर आएंगे और तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए कितना सुंदर लुक आया है FEATHER HAIRCUT का।